नमस्कार, इस अंक में आप झारखंड के गांव टोला से जुड़े 50 खबर सुनेंगे, जो कि क्राइम, साइबर अपराध, सड़क दुर्घटना, लोगों की समस्या से जुड़े खबर शामिल होंगे। यदि आप अपना समस्या भेजना चाहते हैं तो व्हाट्सएप नंबर सत्तर तैंतीस जीरो छब्बीस आठ सौ बहत्तर पर भेज सकते हैं, जो कि इस अंक में अगले दिन शामिल होगा। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन 29 दिसंबर को ट्राइबल यूनिवर्सिटी और ओपन यूनिवर्सिटी खोलने की घोषणा करेंगे। साथ ही झारखंड एजुकेशन ग्रिड और डिजिटल प्लेटफॉर्म की शुरुआत करेंगे। 29 दिसंबर को मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन बेरोजगार युवाओं के लिए वर्ष 2021 को रोजगार वर्ष की घोषणा करेंगे। बता दें, वर्ष 2021 में बड़े पैमाने पर नियुक्तियां निकाली जाएगी। जेएसएससी और जेपीएससी जनवरी 2021 से नियुक्ति प्रक्रिया का कार्य शुरू करेगा। उच्च एवं तकनीकी शिक्षण संस्थानों के 2030 रिक्त पदों पर बहाली जनवरी में होगी। इसे लेकर मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने बैठक कर समीक्षा कर रहे हैं। पारा शिक्षकों के लिए मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने कहा है कि थोड़ी और समय दे, उनकी मांगे पूरी होगी। बता दें, शुक्रवार को मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन से पारा शिक्षक संघर्ष मोर्चा का प्रतिनिधिमंडल मिला। राज्य के सरकारी स्कूलों में पढ़ने वाले बच्चों को अब अगले शैक्षणिक सत्र से पुरानी किताबें नहीं दी जाएगी। मुख्यमंत्री ने विभागीय अधिकारियों को निर्देश दिया है। बता दें, अब सरकारी स्कूलों के कक्षा आठ तक के बच्चों के लिए जेल की कैदी कॉपी बनाएंगे। रांची जयनगर ट्रेन का विस्तार अब राउरकेला तक करने के लिए रेलवे बोर्ड ने स्वीकृति दे दी है। बता दें, राउरकेला रांची जयनगर ट्रेन संख्या अठारह छः सौ पाँच सप्ताह में तीन दिन चलेगी। झारखंड हाईकोर्ट ने सरकार से पूछा है कि राज्य में अब तक कितने लोगों की मौत भूख से हुई है। बता दें, बोकारो के कसमार के एक ही परिवार के तीन लोगों की भूख से हुई मौत को लेकर सुनवाई करते हुए निर्देश दिया है। हाई कोर्ट ने गढ़वा की चौदह वर्षीय बच्ची से हुए दुष्कर्म की घटना पर सुनवाई करते हुए राज्य सरकार का जवाब सुनने के बाद डीएनए टेस्ट रिपोर्ट पेश करने का निर्देश दिया है। कोरोना महामारी को लेकर जारी दिशा निर्देश का अनुपालन नहीं करने वाले रांची के कांके थाना क्षेत्र के पांच दुकानों को नोटिस के बाद सील कर दिया गया है। मतदाता सूची में नाम जोड़ने को लेकर रांची जिला के सभी मतदान केंद्रों पर पाँच व छह दिसंबर को विशेष कैंप का आयोजन किया जा रहा है। चाईबासा में पीपीई किट खरीद में तीन लाख पंद्रह हजार से अधिक की सरकारी राशि घोटाले की जांच सीआईडी करेगी। तुपुदाना स्थित बंद पड़ी फैक्ट्री के गेट पर पीएलएफआई के जोनल कमांडर विशाल के नाम पर पोस्टर जारी कर दो करोड़ रुपए की रंगदारी मांगी है। झारखंड में कार्यरत पुलिस अधिकारियों और कर्मियों को मिलने वाले विशेष सुविधा और भत्ता पर पुनर्विचार होगा। इसके लिए विशेष सुविधा और भत्ता बढ़ाने पर विचार होगी।
आज रांची, पूर्वी सिंहभूम व धनबाद में मेगा लोक का आयोजन किया जाएगा। बता दें, फुटपाथ विक्रेताओं के बीच बिना ब्याज दस दस हजार रुपये दिया जाएगा। पलामू एसीबी की टीम ने शुक्रवार को भंडरिया प्रखंड की जनेवा पंचायत के पंचायत सचिव सुनील साहू को चार हजार रुपये रिश्वत लेते रंगे हाथों गिरफ्तार कर लिया है। खबर के अनुसार प्रधानमंत्री आवास योजना की भुगतान के लिए राशि मांग रहा था। रांची में व्यवसायियों के बीच रंगदारी मांगने वाले और टेंट व्यवसायियों के घर पर फायरिंग मामले में गिरफ्तार कर भेजे गए पीएलएफआई के एरिया कमांडर सहित पांच उग्रवादियों को पुलिस रिमांड पर लेने के लिए धुरवा थाने की पुलिस कोर्ट को अर्जी दी है। शराब पीकर नशे में धुत सड़क किनारे पड़े पुलिसकर्मी के खिलाफ विभागीय कार्रवाई के लिए रांची एसएसपी सुरेंद्र कुमार झा ने आदेश दिया है। चतरा जिला के तुलबुल पंचायत ग्राम लारा लुड्डा निवासी उपेंद्र कुमार, जो कि विकलांग हैं, उन्होंने मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन से विकलांगों को दिए जाने वाले स्कूटर की मांग की है। उन्होंने बताया कि विकलांग होने के बावजूद भी ग्रामीणों के छोटे छोटे बच्चों को मुफ्त में मेरे द्वारा शिक्षा दी जाती है। मौसम विभाग के अनुसार धीरे धीरे कोहरा कम होगा। शनिवार को मौसम में बदलाव की संभावना है। भाजपा ने कहा है कि मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन सिर्फ घोषणा नहीं करे, पहले राज्य में पढ़ने वाले विद्यार्थियों के लिए सोचे, जिनको छह महीने से छात्रवृत्ति नहीं मिली है। किसानों के धान नहीं क्रय करने के निर्णय के खिलाफ दुमका में भाजपा ने सीएम हेमंत सोरेन का पुतला फूका है। खूंटी जिला अध्यक्ष के नेतृत्व में पार्टी कार्यकर्ताओं ने भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष दीपक प्रकाश का स्वागत किया। खूंटी जिला के कारा थाना क्षेत्र में हुए सामूहिक दुष्कर्म की घटना की जांच करने भाजपा महिला मोर्चा की प्रदेश स्तरीय टीम खूंटी पहुंची। पाकुड़ में झारखंड राज्य विधिक सेवा प्राधिकार के निर्देशानुसार 12 दिसंबर को जिला विधिक सेवा प्राधिकार पाकुड़ राष्ट्रीय लोक अदालत का आयोजन किया जाएगा। रामगढ़ के बरकाखाना रेलवे साइडिंग में ट्रांसपोर्ट कार्य में लगी किस्को कंस्ट्रक्शन कंपनी का विरोध ग्रामीणों ने जमकर किया। गिरिडीह के मुफस्सिल थाना पुलिस के सहयोग से 40 सरकारी बिजली पोल के साथ एक को गिरफ्तार किया गया है। राष्ट्रीय साधन सह मेधा छात्रवृत्ति परीक्षा 12 दिसंबर को होगी। इसके लिए जैक पूरी तैयारी कर ली है। बता दें, आठवीं कक्षा के लगभग तीन हजार विद्यार्थी इस परीक्षा में भाग लेंगे। धन्यवाद।